हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। और दोस्तों आज हम करने वाले हैं case law Indian Young Lawyers Association and others versus State of Kerala and others. अब ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है कि सबरीमाला का जो केस था केरला का, उसकी जजमेंट आई थी। अब देखिए दोस्तों, हमारे कंट्री में जो है रिलीजन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि डाइवर्स बहुत ज़्यादा है, हर रिलीजन है, हम सेक्युलर कंट्री भी हैं, और क्योंकि रिलीजन और कास्ट जो है एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट फैक्टर रहता है पॉलिटिकल पावर्स के लिए, ठीक है। तो इसमें इंटरवेंशन करना तो मतलब पॉलिटिकल जो पावर्स हैं वो करेंगे नहीं, क्योंकि इसके साथ आपका वोट बैंक जो है जुड़ा होता है। ऑब्वियसली ये जितने भी इसके इशू आते हैं, इश्यूज रिलीजन से रिलेटेड हो या कास्ट से रिलेटेड हो, ये आपके सीधे के सीधे कोर्ट्स में जाते हैं, ठीक है। तो अब सबरीमाला में क्या हुआ था और इसकी जजमेंट क्या आई थी वो जानेंगे, लेकिन सबसे पहले क्या है, समरी ऑफ फैक्ट्स पे आते हैं, ठीक है। अब देखिए कि State of Kerala में एक हिंदू टेम्पल है जो कि अयप्पन, अ, जो हैं वहाँ के जो, अ, आपके लॉर्ड अयप्पन जो हैं उनके ऊपर डेडिकेटेड है, और इसका नाम जो है सबरीमाला श्राइन है, ठीक है। अब ये जो है सबरीमाला जो है Periyar tiger reserve, अ, Pathanamthitta district of Kerala में इसकी सिचुएशन है, ठीक है जी, यहाँ पे सिचुएटेड है ये। और ये जो है इसमें क्या है, it had restricted women of menstruating age, ठीक है, तो इनको जो है एंट्री से जो है वर्जित किया गया था, ठीक है। अब काफ़ी ज़्यादा जो वुमेन है उन्होंने काफ़ी बार ट्राई करा था टेम्पल में घुसने की, लेकिन उनको काफ़ी ज़्यादा फिज़िकल थ्रेट, थ्रेट और असॉल्ट के जो है थ्रेट्स मिले थे, इसकी वजह से वो नहीं इस पे सक्सेसफुली घुस पाए थे, ठीक है जी। अब क्या हुआ कि पाँच विमेन लॉयर का जो ग्रुप है वो एपेक्स कोर्ट में उन्होंने चैलेंज किया हाई कोर्ट में, और मतलब वो कह रहे थे कि ये जो सेंचुरी ओल्ड रिस्ट्रिक्शन है और इसमें जो स्पेशली कहा है कि सिर्फ प्रीस्ट जो है, आपके जो पंडित है या जो उनके प्रीस्ट हैं उन्हीं के पास सिर्फ पावर है कि डिसाइड कर सकते हैं कि ट्रेडिशन या रूल्स ऑफ टेम्पल चेंज होंगे कि नहीं। तो इस पे इसको जो है चैलेंज किया गया था, ठीक है। अभी बेसिकली स्टार्ट कैसे हुआ, देखो 1990 से स्टार्ट हुआ कि एस महिंद्रा जी जो हैं उन्होंने एक पिटिशन फाइल करी। उन्होंने कहा कि जो यंग वुमेन है वो विजिट कर रही है सबरीमाला टेम्पल में, ठीक है। अब उसकी सेम वर्डिक्ट तो 1991 में आ गई, जहाँ पे जस्टिस के, जस्टिस के, अ, परिपूर्ण ने और जस्टिस के बाला नारायण मरार केरला हाई कोर्ट ने हेल्ड किया कि women of age 10 to 50 years old are banned from offering worship at Sabarimala temple, ठीक है। और कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया कि ये जो रिस्ट्रिक्शंस हैं ये वायलेटिव नहीं है of article 15, 25, 26 of Indian constitution, और जो आपके Hindu place of public worship act है 1965 उसका वायलेटिव नहीं है, ठीक है। इसमें इन्होंने जजमेंट दे दी 1991 में, ठीक है जी। और कहा कि ऐसे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई क्लास या सेक्शन ऑफ सोसाइटी की रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा रही हैं, लेकिन रिस्ट्रिक्शन जो है only for women of particular age group, basically जो मेंस्ट्रुएटिंग वुमेन है, ठीक है, यूजुअली जो है टेन टू फिफ्टी रहता है, ठीक है, जो depends on the puberty and also the menopause, ठीक है। तो उसके लिए एक लगा उसका क्या है, बैन लगा दिया था, ठीक है। अब क्या है कि 2006 में बैन को अपोज किया गया Young Lawyers Association ने। उन्होंने अपील किया कि जो रूल थ्री भी है Kerala Hindu public worship act का, ठीक है जी, जिसमें ऑथराइजेशन ऑफ एंट्री रूल्स में, उसमें कहते हैं कि women who are not by custom and usage allowed to enter place of public worship, तो बेसिकली कस्टम को जो है उन्होंने चैलेंज कर दिया। फिर क्या हुआ, इसका कुछ ज़्यादा बन नहीं पाया। फिर 2008 में पीआईएल जो है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है जिसमें कि former chief justice of India Dipak Misra थे, उन्होंने भी इसको हियर किया था, ठीक है। अब देखिए कि इसमें पिटिशनर्स कौन थे और इसमें जजेस कौन थे वो देखते हैं। देखिए कि पिटिशनर में यंग इंडियन लॉयर एसोसिएशन और इनमें मोस्टली जो आपकी जो है फीमेल लॉयर्स ही थी, और केस में पांच जजेस थे जिसमें कि जस्टिस, चीफ जस्टिस हमारे जो जी दीपक मिश्रा थे, जस्टिस ए एम खानविलकर थे, जस्टिस आर एफ नरीमन थे, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ थे और जस्टिस इंदु मल्होत्रा थी। ये ओनली वुमेन थी। और इंसिडेंटली इन्होंने जो है इसमें अपने आप को रिक्यूज़ कर लिया था, इन्होंने कोई कमेंट्स नहीं दिए थे, ठीक है। तो आगे जानते हैं, ठीक है। अब इश्यूज़ क्या थे कोर्ट के सामने, बेसिकली क्या कि अब देखिए कि सबसे पहले इशू क्या था कि जो आपकी एक्सक्लूजनरी प्रैक्टिस है जो कि बेस्ड है बायोलॉजिकल फैक्टर्स को कंसीडर किया हुआ है, ठीक है, कि इसमें फीमेल जेंडर को जो है क्या वो उसको अमाउंट करता है डिस्क्रिमिनेशन पे, मतलब कि जेनिटेलिया पे जो है क्वेश्चन किया है। बेसिकली मेंस्ट्रुएशन को इम्प्योर बताया गया था और एक जो आपका एक कॉन्टेक्स्ट था कि इसको इम्प्योर है, लेकिन जो लॉयर्स कह रहे थे कि ये इम्प्योर कैसे हो सकता है जो कि एक बिल्कुल ही नॉर्मल प्रोसेस है और इसी की वजह से जो है जो है बर्थ भी होता है, तो how can this be impure, ठीक है। दूसरा कंटेक्स्ट क्या था कि आर्टिकल 14, 15 और 17 जो है और मोरालिटी जो यूज़ किया गया है आर्टिकल 25 और 26 के क्लॉज 6 में, उसकी कितनी की वैलिडिटी है, ठीक है। और साथ में क्या है कि रिस्ट्रिक्शन जो है वो वायलेट करती है Kerala Hindu place of public worship act 1965 की, क्या ये रिस्ट्रिक्शन सच में वायलेट करती है, ये इश्यूज थे कोर्ट के सामने, ठीक है। अब फैक्टर्स जो इंपॉर्टेंट थे वो क्या है, देखिए 15 जो है आर्टिकल 15 वो कहता है prohibition on grounds of Religion, race, caste, sex, place of birth, ठीक है जी, ये इसमें प्रोविजन है, ठीक है। अब देखिए कि यहाँ पे जो है सेक्स जो है वो इसमें पॉइंट ऑफ कंटेंशन आ गया कि फीमेल्स के अगेंस्ट, ठीक है, तो मतलब आप किसी भी, किसी के सामने भी जो है नहीं कर सकते हैं, it is not there in the constitution, मतलब कि प्रोहिबिटेड है, ठीक है। फिर 25 का कंटेक्स्ट है कि freedom of conscience and free profession, propagation and practice of religion, तो यहाँ पे जो है जो freedom of practice of religion जो है वो भी आ गया, ठीक है। इक्वालिटी भी है, आर्टिकल 14 का भी था कि इक्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है जी। और आर्टिकल 26 कहता है freedom to manage religious affairs. अब यहाँ पे इस प्रैक्टिस में क्लियरली वायलेट हो रहा था आर्टिकल 26, ठीक है। अब इस प्रोविजन में क्या है कि Kerala Hindu place of public worship act 1965 जो कि सपोर्ट करता है restriction of women entry in temple, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया। किसके? आर्टिकल 14 जो अभी बात करी थी राइट टू इक्वालिटी, 15, 25, 26, मतलब कि ये जितने भी आपके आर्टिकल्स हैं उसकी वायलेशन है, इसमें ये बोला गया, ठीक है। अब एक आर्ग्यूमेंट जो था पिटिशनर की साइड में, वो कह रहे थे कि लॉर्ड अयप्पा टेम्पल में जो है एक सेपरेट रिलीजियस डिनोमिनेशन जो है आर्टिकल 26 के अंतर्गत जी, ठीक है, वो नहीं है। वो क्यों नहीं है? अब उसमें कह रहे हैं कि जो आपकी सबरीमाला टे-, टेम्पल में जो तो पूजा होती है और बाकी रिलीजियस सेरेमनीज जो होती हैं वो डिफरेंट नहीं है from other religious practices performed in Hindu temples. अगर तो कोई मतलब, अ, जो प्रैक्टिस हो रही होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है, उसमें कोई पर्टिकुलर चीज़ें होती, तो उसमें भी इन्होंने एक पिटिशनर ने ये डाला था कि दे आर ऑल सेम, ठीक है। अब देखिए कि इसमें जजमेंट आई रेशियो डेसेंडी करके, ठीक है। अब ये रेशियो डेसेंडी क्या होता है उसके बारे में जानते हैं। देखिए रेशियो डेसेंडी होते हैं रूल ऑफ लॉ, जिसमें कि जुडिशियल डिसीजन बेस्ड जो होता है वो, अ, मतलब कि, अ, आपके जैसे 5 हैं तो उसमें से 3/2 के हो गया, 4/1 के हो गए, रेशियो के हिसाब से डिसाइड होता है और ये लीगली बाइंडिंग होते हैं। तो इसमें क्या है, 28 सितंबर 2018 को कोर्ट ने जो है वर्डिक्ट जो है चार बाई एक की मेजॉरिटी से जो है क्या कहा कि restriction of women in Sabarimala temple जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। पहली चीज़ ये उन्होंने कहा कि ये जो प्रैक्टिस है वो फंडामेंटल राइट्स की वायलेटिव है, ठीक है, इसमें इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रीडम ऑफ रिलीजन नहीं है, ठीक है। और आर्टिकल 14, 15, 19, 21 और 25 क्लॉज ए के जो हैं इसके वायलेटिव हैं। साथ में उन्होंने जो है रूल 3 भी जो अभी केरला हिंदू प्लेस का जो 1965 का है उसको भी जो है नलीफाई कर दिया, वो भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह दिया कि रूल 3 भी जो है वो अलाउ करेगा हिंदू डिनोमिनेशन जिसमें कि एक्सक्लूड करता था कि विमेन जो है वो पब्लिक प्लेस ऑफ वर्शिप में नहीं जा सकती, तो इसको भी उन्होंने जो है कट कर दिया, ठीक है।
ये तो आ गया आपका रेशियो डेसेंडी जो कि लीगली बाइंड है। इसके साथ एक और जजमेंट दी ही, वो है ओबिटर डिक्टम, ठीक है। ओबिटर डिक्टम क्या होता है, अब देखिए ये एक जज का एक्सप्रेशन होता है, वो जज जो है वो ओपिनियन देता है कोर्ट में, या तो ओरल देते हैं, रिटन देते हैं, और इसका मतलब एसेंशियली ये नहीं है कि डिसीजन जो है वो लीगली बाइंडिंग नहीं होता और एज अ प्रेसिडेंट भी नहीं लिया जा सकता, ठीक है। लेकिन उसमें इस केस में जो क्या है रूल किया, जो मतलब चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा जो थे उन्होंने कहा था, we have no doubt in saying that such practices infringes the right of women to enter temple and freely practice Hindu religion. Devotion cannot be subjected to gender discrimination, ठीक है। तो उन्होंने माना कि ऐसा ऐसी इस तरीके की कोई भी जो प्रैक्टिस हो रही है वो नहीं, मतलब कि ये इन्फ्रिंज करती है, ठीक है, और डिवोशन जो है वो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन पे सब्जेक्टेड नहीं हो सकती, ठीक है जी। और उन्होंने इस जजमेंट में ये भी कहा कि religion is a way of life, ठीक है, और वो डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल के साथ भी जुड़ा है। और ये जो पैट्रियार्कल प्रैक्टिसेस वेस्ट जो हैं, एक जिसमें कि एक पर्टिकुलर जेंडर को एक्सक्लूड कर दिया हुआ है और दूसरे को फेवर कर दिया हुआ है, उसको अलाउ नहीं करना चाहिए क्योंकि ये इन्फ्रिंज करते हैं fundamental freedom of practice और profession profess of one religion. तो दोस्तों ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस था, ठीक है। आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ आया होगा, केस लॉ समझ आया होगा। आपसे जल्द ही फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार, बाय बाय।